Hello friends, this is a pick a card reading और ये ऑन रिक्वेस्ट वीडियो है। तो वन ऑफ माय व्यूअर ने जिसने कि आज किया था वो मैरिड थी, ठीक है, उनकी शादी हो चुकी है, लेकिन वो divorce चाहती हैं अपने पार्टनर के साथ जो कि नहीं हो रहा है। तो ये जानना चाहती थी कि आखिर ये सिचुएशन कहाँ जाएगी, क्या यहाँ पे divorce होगा या नहीं। तो अगर आप में से ये सिचुएशन किसी की भी बनी हुई है तो आप ये वीडियो डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं दो पाइल मैंने यहाँ पे बना के रखे हुए हैं। This is pile number one, this is pile number two, right. तो आप कोई भी एक पाइल चूज कर सकते हैं, देखते हैं अगर आप मैरिड हैं या अब्यूसिव रिलेशन में हैं या किसी भी तरीके से आपको कोई भी स्टक सिचुएशन चल रही है आपके रिलेशन में और आप ये जानना चाहते हैं कि आखिर यहाँ divorce होगा या नहीं, सेपरेशन प्रॉपरली होगा या नहीं, तो आप ये वीडियो डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं पाइल नंबर वन से, जिन्होंने ये वाली नेल पेंट चूज की है। तो यहाँ हमारे पास नाइन ऑफ पेंटिकल आया है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स आया है और लवर्स कार्ड आया है और साथ में सिक्स ऑफ वॉन्ड्स आया है, सेवन ऑफ कप्स आया है, सेवन ऑफ वॉन्ड्स आया है, seven of oh my god pentacle, three sevens आ चुके हैं, फोर ऑफ कप्स आया है। तो चलिए देखते हैं, बात कर लेते हैं पाइल नंबर वन वालों की। तो डेफिनेटली आपको विक्ट्री मिल जाएगी अगर आप अपने पार्टनर से सेपरेट होना चाहते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको विक्ट्री मिल जाएगी। तो पर मुझे यहाँ लग रहा है कि आपको थोड़ा इंतजार, वेटिंग पीरियड यहाँ पे थोड़ा लंबा खिंच सकता है, थोड़ा डिफेंसिव सी एनर्जी है और थोड़ा डे ड्रीमिंग आप काफ़ी कर सकते हैं। या तो यहाँ पे you know तीन चार चीज़ें निपटाने की ज़रूरत है, काफ़ी हौच पौच सी सिचुएशन है, सोफिस्टिकेटेड सी सिचुएशन है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि यस, आप सिंगल हो जाएंगे, आपको विक्ट्री मिल जाएगी, आप सिंगल हो जाएंगे और यहाँ पे न्यू लव भी आप अट्रैक्ट करेंगे कल को अपनी लाइफ में और काफ़ी आपको विक्ट्री मिलेगी। एक नया शूटर अट्रैक्ट करेंगे जो कि आपका लवर होगा, उससे आपकी शादी होगी। आप टोटली सिंगल इस कनेक्शन से तो हो जाएंगे। ये कनेक्शन आपको सिर्फ वेटिंग पीरियड के सिवा कुछ नहीं दे रहा है। और सेवन ऑफ कप्स दिखा रहा है कि आपकी डे ड्रीमिंग आप बहुत करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स यही दिखा रहा है कि सब कुछ बिखरा हुआ है, मानो समेटने पर वो चीज़ जैसे कि समेटी नहीं जा रही। इस कनेक्शन में काफ़ी होच-पोच हो चुकी है कि उसको दोबारा से अगर आप बनाने की कोशिश करेंगे तो शायद रिश्ते बनते हुए नहीं नजर आ रहे हैं, जैसे एक बिखरी हुई सी चीज़ें हैं वैसा सा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। डिफेंसिव सी एनर्जी है इस कनेक्शन में, डिफेंसिवनेस बहुत है, या तो आपके पार्टनर की तरफ से या आपकी तरफ से, तो काफ़ी डिफेंसिव सा कनेक्शन है ये, ठीक है। सेवन ऑफ पेंटिकल, इंतजार इंतजार इंतजार, आपका थोड़ा पीरियड लॉन्ग लॉन्ग खींचता हुआ नजर आएगा। जब आप divorce के लिए अप्लाई करेंगे थोड़ा लंबा केस आपका जो है चल सकता है या समथिंग। यहाँ थोड़ा वेटिंग वाली एनर्जी काफ़ी देखने को मिल रही है, डिफेंसिव वाली एनर्जी काफ़ी देखने को मिल रही है, सब कुछ बिखरा बिखरा सा नजर आ रहा है। फोर ऑफ कप्स भी यहाँ पे आपके लिए जो है आप किसी और चीज़ पे टोटली फोकस हैं, जबकि आपको भगवान एक नया ऑफर देना चाहते हैं, एक नया रिलेशन, एक न्यू लव और एक विक्ट्री देना चाहते हैं, लेकिन आप जो हैं इसी कनेक्शन की वजह से जैसे फंसे से हुए हैं, आपका ध्यान बिल्कुल भी नए ऑफर पे बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ विक्ट्री आपकी देखने को मिली है, जीत देखने को मिली है, तो आप जैसा चाहते हैं आपको विक्ट्री मिलेगी, ठीक है। नाइन ऑफ पेंटिकल, आप सिंगल होना चाहते हैं तो आप सिंगल हो जाएंगे, लेकिन एक न्यू लव फिर से आपकी लाइफ में आएगा और एक न्यू शूटर आपकी तरफ आते हुए नजर आ रहा है। जब आप सेल्फ लव करेंगे, टोटली इंडिपेंडेंट वाली एनर्जी में होंगे, तो यहाँ पे आपको इस divorce के केस में विक्ट्री मिल जाएगी आपकी, इससे सेपरेशन हो जाएगा, आप सिंगल भी हो जाएंगे और लेकिन एक न्यू लव भी साथ ही साथ जो है मुझे आपकी लाइफ में एंटर करता हुआ उस वक्त नजर आएगा जब आप टोटली सिंगल हो जाएंगे। हाँ, इस कनेक्शन ने आपको काफ़ी जो है जद्दोजहद, एक तरह का जैसे स्ट्रगल हो रही है वो चीज़ दिखा रहा है, वेटिंग मोड दिखा रहा है, ठीक है। और भगवान ने आपको ये जो न्यू ऑफर देना है, अभी आपका उस तरफ ध्यान नहीं है, आपका ध्यान है इसी जद्दोजहद में, आपका थोड़ा दिमाग स्कैटर्ड है, आपका ही माइंड स्कैटर्ड हो रखा है, क्या करूं क्या ना करूं, दिमाग टोटली फ्रस्ट्रेटेड लग रहा है मुझे यहाँ पे, थोड़ा वो वाली एनर्जी देखने को मिल रही है। तो या आपका क्वेश्चन था आपको विक्ट्री मिलेगी, या आपको बिल्कुल विक्ट्री, आप जैसी विक्ट्री चाहते हैं आप अचीव करेंगे। कुछ लोग सेपरेशन में हैं, वो चाहते हैं कि वापस चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे आपके कनेक्शन में कुछ लोगों के लिए यहाँ पे सेकंड सिनेरियो ये बनता हुआ नजर आ रहा है कि आप और आपके पार्टनर, जो कि आप हस्बैंड वाइफ हैं, काफ़ी प्यार हो सकता है। अभी आप सिंगल सेपरेटेड हो चुके होंगे, डिफेंसिव एनर्जी, वेटिंग मोड होगा, लेकिन अगर आप ट्रूली अपने हस्बैंड को ही या वाइफ को ही प्यार करते हैं तो यहाँ पे अगर आप उस वे में विक्ट्री चाहते हैं कि आप दोनों साथ में आ जाएं तो उस वे में विक्ट्री मिलेगी। अगर आपको divorce चाहिए तो आपको उस वे में विक्ट्री मिलेगी। तो ये टोटली वैसे आपके साथ वैसे आपको विक्ट्री मिलेगी जैसा आप चाहते हैं। आप चाहते हैं कनेक्शन बन जाए तो बन जाएगा, आप चाहते हैं आ, मुझे नहीं रहना इसमें तो वो आपको divorce में भी विक्ट्री मिल जाएगी। और मुझे यहाँ पे काफ़ी स्ट्रांगली लग रहा है कि आपको यहाँ सिंगल आप होंगे, एक न्यू लव कुछ लोग डेफिनेटली अट्रैक्ट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये छोटी सी रीडिंग थी just for your guidance friends. Let's move on to pile number two. जो भी सिचुएशन थी मैंने आपको बता दी पाइल नंबर वन वालों की। चलिए अब हम बात कर लेते हैं पाइल नंबर टू की। अगर आपने ये चूज किया था, चलिए देख लेते हैं क्या कार्ड्स आए हैं। यहाँ हमारे पास क्वीन ऑफ कप्स आया है, टेन ऑफ वॉन्ड्स आया है, हैंगमैन आया है, ओ my God, और टेन ऑफ स्वोर्ड्स आया है, टू ऑफ स्वोर्ड्स आया है, नाइट ऑफ स्वोर्ड्स आया है, फाइव ऑफ स्वोर्ड्स आया है, oh my God, moon card, oh my God. जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सिलेक्ट किया है बहुत ही बुरी सिचुएशन में फंसे हुए हैं, टोटली स्टक फील कर रहे हैं, बहुत बर्डन, बहुत पेन, बहुत ज़्यादा इमोशनली डिस्टर्ब्ड हैं आप लोग because of your relationship. तो जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सिलेक्ट किया है, आपकी सिचुएशन रियली रियली कंफ्यूजन से भरी हुई है, कुछ समझ नहीं आ रहा आप लोगों को क्या किया जाए क्या ना किया जाए। और अगर आप मुझसे पूछें कि अब इस स्टक सिचुएशन से आप बाहर निकलेंगे या नहीं, तो अभी यहाँ पे स्टक सिचुएशन ही रिप्रेजेंट हो रही है, कंफ्यूजन की स्टेट ही रिप्रेजेंट हो रही है। अगर आप पूछें आपको विक्ट्री मिलेगी या नहीं divorce के केस में, तो I am sorry, मुझे यहाँ कोई पॉजिटिव सिग्नल नहीं मिल रहा है। ठीक है, देखिए कंफ्यूजन की स्टेट बनी हुई है, बहुत ज़्यादा बर्डन आपने अपने कंधों पे इस रिलेशन की वजह से फील किया है, बहुत पेन भुगती है, बिल्कुल रुकी हुई सी ज़िंदगी हो गई है, स्टक हो गए हैं। मून कार्ड मतलब कोई इमोशंस का जाहिर नहीं हो रही यहाँ पे। आप ना बहुत सेंसिटिव हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं बहुत सेंसिटिव हैं, इमोशनल हैं, लविंग हैं, केयरिंग हैं, फिर भी ये बर्डन और ये पेन उसी, क्योंकि इतनी केयरिंग है आप, सेंसिटिव हैं, इसलिए पेन भी बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रही हैं। कंफ्यूज्ड हैं, आपके इमोशंस की वजह से आप कंफ्यूज्ड हैं, उसे उभर नहीं पा रहे। आपके इमोशंस ने मानो आपकी आंखों पे पर्दा गिरा रखा है और आपकी जो सिचुएशन है बहुत वर्स्ट मुझे नज़र आ रही है। फाइव ऑफ स्पोर्ट्स दिखा रहा है, जीत के भी हारने वाली बात है। यहाँ कुछ कुछ भी नो प्रॉफिट नो लॉस, कुछ भी जैसे हासिल ना होना, वो वाली कुछ भी आप केस भी लड़ लोगे तो मुझे लग रहा है यहाँ कुछ हासिल नहीं होने वाला है। नाइट ऑफ स्वोर्ड्स ये दिखा रहा है कि आपको क्लियर कट कम्युनिकेशन करने की ज़रूरत है। यहाँ हिडन चीज़ें काफ़ी हैं, या तो इमोशंस हाइड किए हुए हैं, बहुत सी चीज़ें पर्दे के पीछे हैं। कुछ लोगों के केस में स्टक है, टोटली स्टकनेस है यहाँ। यहाँ कुछ करके भी कुछ हासिल नहीं होगा, मुझे ये लग रहा है। जैसे पाइल नंबर वन के केस में डायरेक्ट विक्ट्री मिल रही थी आपको, लेकिन यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपको डायरेक्ट विक्ट्री नहीं मिल रही है। आप बस इस सिचुएशन में थोड़ा ओपनली कम्युनिकेशन करके देख लीजिएगा, शायद आपको कुछ बेनिफिट मिल जाए। अदरवाइज तो कंफ्यूजन की स्टेट, स्टकनेस की स्टेट और बर्डन और पेन और हिडन थिंग्स की स्टेट ही बनती हुई यहाँ नजर आ रही है। और सक्सेस, सॉरी अगर आप divorce के लिए अप्लाई करेंगे तो या मुझे कोई सक्सेस के चांसेस नहीं दिखाई दे रहे हैं। यहाँ सब कुछ सिचुएशन जो है कंट्रोल में नहीं है बिल्कुल भी आपके, तो बस कंफ्यूजन की स्टेट है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आपके इमोशंस, शायद आपकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई है because of your overwhelming emotions. आपके इमोशन, मुझे ये चैनल मैसेज आ रहा है, आपके इमोशनल इमोशंस आपको ले डूबेंगे। I am sorry, शायद ये किसी के लिए हो, पर कुछ लोगों के केस में वो बात है, आपके इमोशंस ही आपको ले डूबेंगे। तो आप थोड़ा प्लीज़ उससे उभरिए, प्लीज़ अपने इमोशनल लोचास को थोड़ा सेट आउट कीजिए, हाई वाइब्रेशन में आइए। ठीक है, अगर आपको अपने इस रिलेशन अगर आपके फेवर में नहीं है, आपको टॉक्सिसिटी है, अब्यूसिव है, आपको पेन दे रहा है, आप इनर वर्क कीजिए। ठीक है, आप इनर वर्क करेंगे तो सेल्फ लव करेंगे, अपनी थोड़ी टेक केयर खुद कीजिए, दूसरा पार्टनर नहीं टेक केयर करता आप कीजिए, वो आपको नहीं छोड़ रहा उसे क्या भाड़ में जा, अपना ध्यान खुद रखना शुरू कीजिए, ठीक है। छोटे छोटे स्टेप अपनी पॉजिटिव, अपनी नेगेटिविटी से निकलने की कोशिश कीजिए। घर में धूप बत्ती जलाइए, कपूर जलाइए, कुछ अच्छी मैनिफेस्टेशन कीजिए, माइंड को पॉजिटिव। मैं जानती हूँ सिचुएशन ऐसी है कि बिल्कुल पॉजिटिव नहीं रह सकता कोई इंसान ऐसे ऐसे माहौल में, लेकिन फिर भी मैं कहूँगी थोड़ा कोशिश कीजिए, ठीक है। यहाँ मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा, मैं क्या पॉजिटिव बोलूँ आप लोगों को। तो ओके फ्रेंड्स, ये स्टकनेस की सिचुएशन तो अभी बनी रहने वाली है आपकी। सॉरी, हो सकता है कम्युनिकेट कम्युनिकेशन करने से शायद थोड़ी क्लैरिटी मिले, अदरवाइज तो यहाँ कुछ दिख नहीं रहा, ठीक है। ये छोटी सी रीडिंग थी, कैसी लगी बताइएगा मुझे। Okay friends, bye bye.